Hello dear students, welcome back to GyanLab once again. I hope आप लोगों ने पिछली वीडियो देख ली होगी और Capacitor का बेसिक्स, Capacitor क्या होता है, Capacitor का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, ये आप लोगों ने देख लिया होगा। सो, आज हम लोग without wasting any further time we will start with combination of capacitor. कि सर अगर Capacitor दो तीन है हमारे पास और उसको सीरीज में कनेक्ट किया तो हमें टोटल Capacitor कितना मिलेगा, टोटल कैपेसिटेंस कितना मिलेगा। अगर कैपेसिटर्स को हम लोगों ने Parallel में कनेक्ट किया तो हमें टोटल कैपेसिटेंस कितना मिलेगा, ये हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना, और चैनल पे नए हो तो subscribe कर लेना। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए ये रही। हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारे लेक्चर्स Unacademy के चैनल पे चालू हो चुके हैं, लेकिन बहुत बच्चों को पता ही नहीं कि हमारे लेक्चर्स कौन से चैनल पे चलते हैं। तो बच्चों ये चीज चैनल का नाम है जूनियर कॉलेज महाराष्ट्र बोर्ड। इस चैनल पे आपको क्लास 11th, class 12th का physics, chemistry, maths, biology, English सारे सब्जेक्ट के लाइव लेक्चर्स मिलने वाले हैं। यहाँ पर अंजलि मैम बायो लेती है और मैं फिजिक्स लेता हूँ, और आपको तो पता ही है कि फिजिक्स में हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की कोशिश करते हैं और बहुत कुछ करते हैं। तो इस चैनल को जरूर जाके चेकआउट करना, subscribe कर देना और सारे वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल है। लाइव आप लोग आके इंटरेक्शन कर सकते हो हमारे साथ। तो इस चैनल को subscribe करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करके रखना। और एक, एक नई सीरीज चालू की गई है जिसका नाम है देह सीरीज। देह मतलब तो आपको पता ही है। इस सीरीज के अंडर में हम लोग सारे एकेडमिक सिलेबस जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे विद इंटरेस्टिंग थिंग्स। थिंग्स बोलने का मतलब आपको पता ही है कि अपन बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी करने वाले हैं। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि Unacademy के बहुत सारे प्लस के बेनिफिट्स है। वो प्लस के बेनिफिट जानने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, हमारे लाइव लेक्चर अटेंड कर सकते हो। हम लोग अपने लाइव लेक्चर्स में सारा चीज बताते हैं कि प्लस के क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्या लेने से आपको क्या मिलेगा, क्या नहीं लेने से आपको क्या मिस कर रहे हो आप, ठीक है। और प्लस हर वेनसडे को, हर वेनसडे को रात में 9 से 10 बजे Unacademy के लेक्चर ऐप पर हम लोग, मैं या अंजलि मैम दोनों में से कोई एक जन आता है। और, और वेनसडे को मैं भी आता हूँ, थोड़ा सा टाइमिंग चेंज हो जाता है, मैं आता हूँ सुबह और अंजलि मैम आती है शाम को, ठीक है। तो शाम को मिलना Unacademy के ऐप पर, वहां पर जाके मैं फॉलो कर लेना और लाइव लेक्चर्स अटेंड कर लेना। वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, हमारा कोड यूज कर लेना और कोड से आप लोग डायरेक्ट एंट्री कर सकते हो। और सब कुछ जानने के लिए Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, Telegram ग्रुप की सारी लिंक्स वहां पर आ जाती है, सब कुछ, सारे इंस्ट्रक्शंस वहां पर मिल जाते हैं आप लोगों को। तो मिलते हैं लेक्चर में, बाय। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर से। तो बच्चों यहाँ पर देखो, तो बच्चों आज अपन सीखने वाले हैं कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स। आखिर कैपेसिटर्स को अपन कैसे कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और उसका इक्विवेलेंट क्या मिलेगा। देखो बच्चों बहुत ही सिंपल चीज है, बहुत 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 सिंपल चीज है। जैसे आप लोगों ने रेजिस्टेंस को कभी कनेक्ट किया, 1 2 तीन। ये क्या हो गया भैया बताओ जल्दी, ये क्या हो गया? ये हो गया सर हमारा सीरीज रेजिस्टेंस। वैसे ही हमें एक पैरेलल, ये देखो ये सीरीज में कनेक्ट कर दिया हम लोग ने कैपेसिटर्स को, हाँ सर ऐसे ही हमें कनेक्ट करना है और टोटल हमें क्या करना है, सी इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना है। सेम कहानी आप लोगों ने कैपेसिटर इसके साथ की थी रेजिस्टेंस के साथ, जब उसको आप लोगों ने पैरेलल में कनेक्ट किया था, एक यहाँ पर, फिर दूसरा, फिर यहाँ पर तीसरा, याद आई कहानी? यस। वैसे ही हम लोग कैपेसिटर को भी एक, दो और तीन ऐसे हम लोग यहाँ पर कनेक्ट करने वाले हैं और यहाँ से अपन यहाँ की गाड़ी आगे चलने वाली है। समझ में आ गया? तो सेम चीज, बस इतना सही करना है। और, और इसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं सीईटी के में भी और बोर्ड एग्जाम्स में भी, तो कैपेसिटर वाला टॉपिक छोड़ना ही नहीं है, कोई भी नहीं छोड़ेगा। बहुत ही इजी टॉपिक है, सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना है, एक फॉर्मूला से आपका सारा कहानी सॉल्व हो जाएगा। सर कौन सा फॉर्मूला था? पिछले लेक्चर में हम लोग ने डिस्कस किया था, कौन सा फॉर्मूला था सर? वो, वो था, क्या था? Q is equals to CV, याद आया? फिर Q is the charge, C is the capacitance of the capacitor और V is the voltage. समझ में आ गया? पक्की वाली बात? ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले बेसिक चीजें पढ़ लेते हैं कि आखिर होता क्या है। तो combination of capacitor में हमें क्या दिया गया है, when there is a combination of capacitor to be used in a circuit, we can sometimes replace it with an equivalent capacitor or a single capacitor that has the same capacitance as the actual combination of the capacitors. तो भैया सबसे पहली बात, combination of capacitor करने की जरूरत क्या है? मतलब अगर हमारे पास बहुत सारे सीरीज में कैपेसिटर दिए हैं तो उसकी जगह पे हमें एक कैपेसिटर क्यों लाना है? ठीक है, अगर हमारे पास बहुत सारे कैपेसिटर दिए हैं जो पैरेलल में कनेक्टेड है तो उनके लिए उनकी जगह पे हमें एक कैपेसिटर क्यों लाना है? क्योंकि बच्चों आपको पता है जितनी ज्यादा चीजें होगी उतना कॉम्प्लेक्स अपना सर्किट बन जाएगा, उतना कॉम्प्लिकेटेड, उतना कॉस्ट इफेक्ट कॉस्ट हो जाएगा, उतना ही हमें मगजमारी करना पड़ेगा। यस, तो इसकी जगह पे अगर, अगर इतनी सारी चीजों की जगह पे सिर्फ एक चीज आ जाए तो इससे फायदा नहीं होगा। इससे अपना क्या होगा, जगह भी कम लगेगी, पैसे भी बचेंगे, कॉस्ट इफेक्टिव हो जाएगा, ज्यादा कॉम्प्लिकेट भी नहीं होगा। तो यही सीखना है हमें कि हम लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। The effective capacitance depends on the way the individual capacitors are combined. समझ में आ गया? तो अपने को क्या करना है, कैपेसिटेंस निकालना है, इफेक्टिव कैपेसिटेंस बोलो चाहे इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बोलो, ठीक है, ओके। तो here we discuss two basic combination of capacitors which can be replaced by a single equivalent capacitors. तो हमारे पास दो तरीके, मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए थे। पहला तरीका है कैपेसिटर्स कनेक्टेड इन सीरीज, दूसरा तरीका है कैपेसिटर कनेक्टेड इन पैरेलल। तो बच्चों बहुत ही इजी कहानी है, ध्यान से सुनते जाओ। आपके पास है एक कैपेसिटर, ये वाला डायग्राम बना सकते हो या फिर ये वाला डायग्राम भी बना लोगे तो भी चलेगा। थोड़ा सा डायग्राम देखो, थोड़ा सा लाइन टेढ़ा आ रहा है, समझ जाना, ठीक है। और यहाँ से मैंने एक लगा दिया इसके पास वोल्टेज सोर्स। क्या लगा दिया मैंने यहाँ पर, एक वोल्टेज सोर्स। तो यहाँ पर इसको हटा देते और यहाँ पर एक लाइन बना देते ताकि आपका कॉम्प्लिकेटेड ना हो। तो यहाँ से अपन ने क्या कर दिया, यहाँ पर वोल्टेज अप्लाई कर दिया। क्या कर दिया सर, वोल्टेज अप्लाई कर दिया। अभी ध्यान से सुनना, वोल्टेज अप्लाई कर दिया तो यहाँ से क्या करेगा, करंट फ्लो करना चालू करेगा। अभी आपको एक चीज पता होनी चाहिए, कि सीरीज कॉम्बिनेशन में हमारा करंट रहता है सेम, इतना ही करंट यहाँ से जाएगा, इतना ही करंट यहाँ पर जाएगा, यहाँ से, यहाँ से, और फिर यहाँ पे अपना पूरा टोटल करंट आ जाएगा। ओके, हमें यहाँ पर कुछ वैल्यू दी है, जैसे ही यहाँ पर करंट जाएगा इसका मतलब क्या हो रहा है कि अपन प्लेट को क्या कर रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं। यहाँ पर प्लस क्यू आ जाएगा, यहाँ पर माइनस क्यू, यहाँ पर प्लस क्यू चार्जेस, यहाँ पर माइनस क्यू, यहाँ पर प्लस क्यू चार्जेस, यहाँ पर माइनस क्यू चार्जेस। ओके, जैसे अपन ने वोल्टेज दिया तो एक प्लेट में आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, दूसरे प्लेट में आ जाता है नेगेटिव चार्ज, और ऐसे ही सोन आगे की तरफ चलता जाएगा। अभी ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला था, सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट क्या होता है, करंट क्या होता है, सेम होता है, वोल्टेज क्या होता है, डिफरेंट होता है। यस, तो यही कहानी आप लोग को ध्यान में रखनी है और इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो अभी यहाँ पर देखो क्या बोला गया है, capacitor C1, C2 and C3 को क्या किया अपन ने, एंड टू एंड कनेक्ट कर दिया। क्या कर दिया, एंड टू एंड कनेक्ट कर दिया। इसके अक्रॉस में हम लोग ने क्या लगा दिया, इसके अक्रॉस में हम लोग ने वोल्टेज लगा दिया। इस वोल्टेज से कुछ करंट निकल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात अभी तक नहीं सर। तो इसको क्या बोलते हो, इसको आप लोग सीरीज कॉम्बिनेशन बोलते हो। यस सर, इसको अपन सीरीज कॉम्बिनेशन बोलते हैं। कोई दिक्कत वाली बात अभी तक नहीं सर। तो सब लोग डायग्राम निकाल लोगे? हाँ सर निकाल लिया। आगे देखो, यहाँ पर वोल्टेज दिया V, तो यहाँ पर कुछ वोल्टेज आएगा आपका V1, यहाँ पर कुछ वोल्टेज आएगा V2, यहाँ पर कुछ वोल्टेज आएगा V3। ये तो आपको पता ही है। टोटल वोल्टेज क्या करोगे आप लोग, ऐड कर दोगे। टोटल वोल्टेज क्या कर दोगे आप लोग, ऐड कर दोगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर लास्ट पॉइंट दिया है, यहाँ पर ध्यान से पढ़ना। In this series combination charge on the plates plus plus and minus Q are the same on each capacitor. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। क्या था, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो यहाँ पर लिख लो कि इन सीरीज कॉम्बिनेशन जो चार्जेस होते हैं प्लेट्स के ऊपर वो क्या होते हैं, प्लस माइनस चार्जेस अपने सेम रहते हैं हर प्लेट में। मतलब अगर मैंने बोला कि यहाँ पर कुछ चार्जेस है क्यू, तो यहाँ पर भी क्यू चार्जेस होंगे और यहाँ पर भी क्यू चार्जेस ही होने वाले हैं। तो अपन को एक बात, बात पता चल गई है कि चार्जेस क्या होंगे, सेम होंगे, वोल्टेज क्या होगा, अलग होगा। तो बस बेसिक रूल समझ में आ गया, एक ही फॉर्मूला है वो यूज करना है। तो हमारे पास क्या मिल गया बेसिक फॉर्मूला कि वी किसके बराबर होगा, V one plus V two plus V three. किसी को दिक्कत नहीं सर। मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था Q बराबर सी वी, तो यहाँ से वी का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, Q अपॉन C, हाँ या ना, हाँ या ना। तो अभी यही फॉर्मूला में यूज करना है। अच्छा यहाँ पर बता दो मुझे, यहाँ पर वोल्टेज की जगह मैं लिख सकता हूँ चार्ज अपॉन सी, यस और नो? ओके सर। यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ मैं, ये इक्विवेलेंट के लिए लिख लेते हैं, तो यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं इक्विवेलेंट टोटल। यहाँ पर क्या जाएगा सी वन, तो यहाँ पर देखो डायग्राम में अपन ने देखा था कि सी वन इसके अक्रॉस में कितना आएगा भैया, इसके अक्रॉस में चार्ज कितना है, चार्ज है क्यू, क्योंकि अपन ने क्या बोला क्यू क्या रहेगा, सेम रहेगा थ्रू आउट, और इसकी वैल्यू क्या थी सी वन, तो यहाँ पर लिख दिया मैंने सी वन प्लस, अभी देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा क्यू, चार्ज तो सेम है, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा क्यू, नीचे क्या आएगा वी टू है, किसके अक्रॉस आएगा सी टू के, यहाँ पर वी थ्री है तो किसके अक्रॉस आएगा सी थ्री के। अभी ध्यान देना, क्यू को निकाल दो बाहर, ये क्यू निकल गया बाहर, वन अपॉन सी इक्विवेलेंट, फिर यहाँ पर क्यू निकला बाहर, अंदर क्या बचा, one plus C one plus one plus C two plus one plus C three. Clear है? तो अभी ये क्यू से क्यू मर गया, यस, बचा गया हमारे पास one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three and so on. अगर आपके पास यहाँ पर अपने तीन का एग्जाम्पल लिया था, अगर आपके पास चार है तो चार plus one upon C four आ जाएगा और आगे की तरफ ऐसे अपनी कंटिन्यूसली सीरीज चलती रहेगी। तो ये आपका आ गया। जब भी आपको, जब भी आपको capacitor सीरीज में कनेक्ट करने, कनेक्ट करके आपको total, total C find out करने बोलेंगे या फिर टोटल कैपेसिटेंस फाइंड आउट करने बोलेंगे तो हम लोग ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। अच्छा, याद आ रहा है ऐसा कुछ वन अपॉन समथिंग कुछ था, ऐसा कुछ याद आ रहा है? यही सेम फॉर्मूला अपन ने जब रजिस्टर्स को Parallel में लगाया था तो आया था। समझ में आया कुछ? चमका चमका कुछ, मतलब कि रजिस्टर्स में Parallel में जो हमें इक्वेशन आया था वो इक्वेशन यहाँ पर हमें सीरीज में मिल रहा है। ठीक है, अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो कैपेसिटर रेजिस्टेंस वाला भूल जाओ, सिर्फ capacitor वाला याद रखो। क्या याद रखोगे? जब अपने capacitor सीरीज में कनेक्ट होंगे तो क्या करना है सबको, one upon C is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three and so on. Yes, तो ये आपका आ गया यहाँ पर फॉर्मूला। अभी इस फॉर्मूला में देखो क्या बोला गया है, यहाँ पर देखो ये सब्सटीट्यूट करोगे क्यू क्यू सब मर गया, तो यहाँ पर ये तीन capacitor के लिए हमारे पास आ गया है। लेकिन अगर, अगर इसी को अपन एक्सटेंड करें किसके लिए, एन नंबर ऑफ कैपेसिटर्स के लिए, तो क्या हो जाएगा, ये एन नंबर तक चले जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर, इतने तो इंटेलिजेंट हो ही आप लोग। तो देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, अगर, अगर आप लोगों ने सी की वैल्यू सेम रखी, क्या रखी, सी की वैल्यू सेम रखी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये C one plus C two plus C three, ये सबकी वैल्यू सेम रखी, किसके बराबर हो जाएगी, वो सी के बराबर हो जाएगी। तो आप लोग क्या करोगे, क्या करोगे आप लोग, डिनोमिनेटर तो सेम हो गया सर, डिनोमिनेटर तो क्या हो गया, सेम हो गया, तो डिनोमिनेटर सेम हो गया मतलब यहाँ पर सी आएगा और ऊपर कितने होंगे अपने पास, एन नंबर होंगे, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर अपने पास ये इक्वेशन आ जाएगा। जब अपने पास N number of capacitor connected होंगे जिनकी कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी, तो हम लोग ये वाला इक्वेशन यूज कर सकते हैं, या फिर आप लोग ये वाला इक्वेशन यूज कर सकते हो। यस, इसको क्या बोलते हो, नीचे से ऊपर चला गया, नीचे से ऊपर चला गया तो क्या हो गया, ये भी उल्टा हो गया, सी ऊपर आ गया, एन नीचे चला गया। क्लियर है? यस। तो मेन कौन सा फॉर्मूला आपको याद रखना है, मेन आपको याद रखना है one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. जो भी आपको दिया होगा यहाँ पर सब्सटीट्यूट करो और सॉल्व कर लो, तो ये आपका मिल गया सीरीज के लिए हमें फॉर्मूला। क्लियर है? पांच मिनट में मिल गया अपने को सीरीज कॉम्बिनेशन के हमारे पास आ गया ये फॉर्मूला। अभी चलते हैं Parallel के लिए। चलो सर Parallel के लिए चलते हैं। उससे पहले सीरीज के लिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी है, फटाक से पढ़ लो, एक मिनट लगेगा। कि series combination is used when a high voltage is to be divided on several capacitors. Capacitors with minimum capacitance has the maximum potential difference between the plates. ये दो पॉइंट यहाँ पर दिए हैं, वो दो पॉइंट बहुत ध्यान से रखना है। पहला पॉइंट कि ये हम लोग कहाँ पर यूज करते हैं, जहां पर अपने को बड़ा वोल्टेज को डिवाइड करना पड़ेगा, वहां पर यूज कर सकते हैं। और दूसरा पॉइंट क्या बोला गया है कि capacitor जिसकी मिनिमम सी होती है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, मिनिमम सी की वैल्यू होती है, मतलब जब सी बहुत मिनिमम हो तो उस टाइम पे क्या होता है, उसके पास मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस होता है। देखो आपके पास रिलेशन भी है, इस रिलेशन से भी आप लोग समझ सकते हो, सी बराबर क्यू बराबर सी वी, तो C is equals to Q upon V. तो जब कैपेसिटेंस मिनिमम होगा तो वोल्टेज क्या होगा, मैक्सिमम होगा। यहाँ पर वोल्टेज की जगह पे क्या वर्ड यूज किया है, पोटेंशियल डिफरेंस। क्लियर? पक्का? चलो आगे चलते हैं। तो इससे आपको ये कहानी समझ में आ गई? यस सर। चलो नेक्स्ट कहानी दी है हमारे पास कैपेसिटर्स इन Parallel. तो कैपेसिटर्स इन Parallel मतलब क्या, एक कैपेसिटर यहाँ पर लगा है, एक कैपेसिटर यहाँ पर लगा है और एक कैपेसिटर यहाँ पर लगा है। ठीक है, आपके बुक में यहाँ पर ये फैंसी डायग्राम दिया है तो आप लोग फैंसी डायग्राम भी निकाल सकते हो। और यहाँ से आपको लगा दिया है वोल्टेज, यहाँ से आप लोग का लगा दिया है वोल्टेज। क्लियर है? ओके सर। अभी यहाँ पर ध्यान देना, वोल्टेज सबसे पहले बात, आप लोग Parallel कैसे पहचानोगे, Parallel कैसे पहचानोगे, यहाँ पर करंट आएगा आए, कुछ करंट यहाँ पर जाएगा, कुछ करंट यहाँ पर जाएगा और कुछ करंट यहाँ पर जाएगा। इसका मतलब क्या हो रहा है, करंट डिवाइड हो रहा है। जहां पर भी करंट डिवाइड होगा इसका मतलब क्या है, वो सर्किट अपना क्या आ गया, Parallel में आ गया। क्लियर? इतना याद रखना। अभी मैंने आपको बताया था कि जब अपना कोई भी चीज Parallel में कनेक्टेड होता है तो वहां पर वोल्टेज रिमेन्स सेम और करंट क्या होता है, अलग अलग होता है। क्या होता है, अलग अलग होता है। तो हर कैपेसिटर में अलग करंट जाने वाला है इस बार। ओके, तो ये आप लोग को बात याद रखनी है। वोल्टेज क्या रहेगा, सेम रहेगा। इतना ही वोल्टेज वी वोल्टेज यहाँ पर आएगा, वी वोल्टेज यहाँ पर आएगा और वी वोल्टेज यहाँ पर भी आने वाला है। क्लियर? बहुत अच्छे, वेरी गुड। अभी यहाँ पर देखो क्या बोला गया है, in parallel arrangement of capacitor as shown in figure where the insulated plates are connected to a common terminal A which is joined to a source of potential while the other plates are connected to another common terminal B which is earth. तो क्या बोला गया है, एक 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 सबको यहाँ पर ज्वाइन कर दिया ए पॉइंट पे, यहाँ पर ये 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 इसको ज्वाइन कर दिया बी पॉइंट पे। क्लियर है? तो एक पॉइंट सब उठा के यहाँ पर रख दिया, सारे दूसरे पॉइंट को उठा के बी पे लगा दिए और क्या किया अपन ने, वोल्टेज अप्लाई किया। ओके सर, अभी तक कोई दिक्कत नहीं है, ये डायग्राम बना लोगे आपकी कहानी सॉर्टेड। आगे देखो, अभी यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से पढ़ना। In this combination all the capacitors have same potential difference. मतलब मैंने क्या बोला था कि वी की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी बच्चों, मैंने पहले ही बोल दिया था। But the plate charges on capacitor C1, C2 and C3 are not necessarily same. और मैंने आपको बोला था कि करंट सेम नहीं होने वाला है, करंट सेम नहीं होगा तो चार्जेस भी क्या होंगे, सेम नहीं होंगे। वेरी गुड। आगे देखो क्या बोला गया है, if charge Q is applied at point A then it will be distributed to the capacitors depending on the capacitance. तो यहाँ पर क्या बोला गया है, अगर आपके इस पॉइंट पे, यहाँ पर देखो ऐसा डायग्राम बना था अपना, इस पॉइंट पे अपने पास टोटल चार्ज आता है क्यू, तो कुछ चार्ज यहाँ पर चला जाएगा, कुछ चार्ज यहाँ पर चला जाएगा, कुछ चार्ज यहाँ पर चला जाएगा। ठीक, ठीक है, किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये सी की वैल्यू के ऊपर, जो भी इसकी वैल्यू होगी उसके ऊपर डिपेंड करके ये बाकी के चार्जेस क्या होंगे अपने डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। ठीक है, सॉरी एक मिनट रुक जाओ।
चलो तो यहाँ पर देखो क्या हो गया, सॉरी डिस्टर्बेंस के लिए, तो यहाँ पर हमारे पास आ गया ये टोटल चार्ज। ओके, तो अभी यहाँ पर एक बात अपने को नोट, नोट डाउन करनी है कि Q is equals to Q one plus Q two plus Q three. भैया हमें फॉर्मूला पता है Q बराबर सी वी, तो बस यहाँ पर उठा के रख दो। बात क्या याद रखनी है कि वोल्टेज रिमेन्स सेम। तो यहाँ पर रख दिया सी वी, यहाँ पर रख दिया सी वन वी, यहाँ पर रख दिया सी टू वी, यहाँ पर रख दिया सी थ्री वी। क्लियर है? अभी सेम कहानी, वी निकाल लोगे कॉमन, यहाँ पर क्या बचेगा C equivalent is equals to C one plus C two plus C three. ये है अपना सबसे इजीएस्ट फॉर्मूला, ये है अपना सबसे इजीएस्ट फॉर्मूला। मतलब क्या सर कि जब भी अपने कैपेसिटर्स Parallel में कनेक्टेड होंगे तो अपन क्या करेंगे, सी वन की वैल्यू प्लस सी टू की वैल्यू प्लस सी थ्री की वैल्यू प्लस सी फोर की, ऐसे सबको क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे, और आपको इक्वेशन मिल जाएगा। अगर आपको बोला गया है, अगर आपको बोला गया है कि एन नंबर ऑफ कैपेसिटर्स है तो क्या करोगे, सबको ऐड कर दोगे N number of times, yes. और अगर बोल जाए कि C one plus C two plus C three, इन सब की वैल्यू क्या है, C one is equals to C two is equals to C three, इन सब की वैल्यू क्या है, सेम है, तो आप लोग क्या लिख दोगे, C equivalent is equals to N number of capacitors into C. सबका क्या करोगे, एडिशन ही करोगे ना, तो हो गया, ये आपका इक्वेशन आ गया। तो आपको यहाँ पर क्या याद रखना है, सिर्फ ये याद रखना है कि जब सीरीज में होगा हमारा कैपेसिटर्स तो उनको हम लोग करेंगे one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three and so on. जब अपने कैपेसिटर्स कनेक्टेड होंगे Parallel में तो अपन क्या करेंगे, अपन करेंगे C one plus C two plus C three plus C four and so on. समझ में आ गया? इतना इजी आपकी ये कहानी थी। ये कहानी आपको बोर्ड एग्जाम में पूछ सकते हैं, आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसको आपको जरूर करके जाना है। अभी देखो इसके ऊपर कुछ सम्स है हमारे पास। पहला सम है, अब इसमें भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला है, remember this, capacitors are combined in parallel when we required a large capacitance at a small potential. तो यहाँ पर ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। ओके सर, चलिए, तो ये आपका पहला क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन में क्या दिया गया है, ten raise to eight electrons are transferred from one conductor to the another conductor, a potential difference of ten volt appears between the conductor, find capacitance of the two cap-, two conductors. तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें कैपेसिटेंस फाइंड आउट करना है। सबसे पहली बात, हमें दिया क्या क्या गया है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे दिया है, वोल्टेज दे दिया है। अब इससे कुछ बनेगा क्या, हमें फाइंड आउट करना है कैपेसिटेंस, मतलब सी फाइंड आउट करना है। अच्छा सर, फॉर्मूला क्या है हमारे पास, फॉर्मूला तो है sir Q is equals to C V या फिर C is equals to Q upon V। अच्छा सर, इसमें Q तो कहीं दूर दूर तक दिखा नहीं है, V दे दिया है, V दे दिया है, लेकिन Q नहीं दिया है। तो Q कैसे फाइंड आउट करोगे, Q का हमारे पास फॉर्मूला है। सबसे पहले अपन ने पढ़ा था Q is equals to N times of E।
एन क्या है, दस की पावर आठ, ई का वैल्यू क्या होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। यस और नो? यस सर। तो यहाँ पर देखो इन दोनों को सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन। तो ये आपका सॉल्व हो गया, आपको क्यू मिल गया, आपके पास वी है, तो बस फॉर्मूला में पुटअप करो, आपकी कहानी सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर देखो डिवाइडेड बाय टेन, तो अभी देखो क्या हो जाएगा, ये डिवाइडेड बाय टेन है, ऊपर आएगा तो माइनस, देखो यहाँ पर वन है तो ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा भैया बोलो, ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा minus one, one point six into ten raise to minus eleven, बराबर कर रहे हैं ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर। नीचे से ऊपर गया तो क्या हो जाएगा minus one, minus one minus one क्या हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। बच्चों यहाँ पर देखो थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस दिया, यहाँ पर ट्वेल्व कर दो, ठीक है, और कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है सर। चलो तो और इतना ही नहीं है बस, तो यहाँ पर ट्वेल्व कर देना टेन की जगह पे, यहाँ पर वन है, यस, तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस वन है तो ऊपर जाके माइनस वन बन जाएगा, और माइनस वन है और माइनस इलेवन है तो क्या हो जाएगा माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। ओके ठीक है सर, तो ये आपके पास आ गया आंसर। इस आंसर को आपको लिख के रखना है, क्या मिला आपको वन पॉइंट सिक्स इंटू दस की पावर माइनस ट्वेल्व फेराइड, क्या लिखा ट्वेल्व फेराइड। ओके सर बहुत अच्छे। आगे देखो एक और सम दिया है, इसमें क्या बोला गया है, from the figure given below find the value of C if the equivalent capacitance between A and B is this much, all other capacitors are in microfarad. मतलब ए और बी के बीच में जो कैपेसिटर लगा है उसकी वैल्यू क्या है वन माइक्रोफेराड, और बाकी के जितने भी कैपेसिटर है उनकी वैल्यू क्या है माइक्रोफेराड्स में, इसमें माइक्रोफेराड्स में। तो यहाँ पर डायग्राम देखो, डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। ये है आपका प्यारा सा डायग्राम। सी वन की वैल्यू दी है, सी टू की वैल्यू दी है, सी थ्री की दी है, सी फोर की दी है, सी फाइव की दी है। तभी ध्यान से देखना, पहले देखो सी फोर और सी फाइव को, हाँ सर कहाँ पर है, हाँ सर यहाँ पर है, सी, सी फोर और सी फाइव। अरे भैया ये देखो यहाँ पर आएगा करंट, यहाँ से क्या मिल रहा है अपने को, दो अलग रास्ते मिल रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि ये दोनों है अपने पैरेलल में, हाँ या ना? हाँ सर। तो पहले इन दोनों को सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, फोर प्लस फोर करना है तो एट हो जाएगा। तो यहाँ से अपना इसको देखो, इसको कर लेते हैं सॉर्ट आउट, तो ये अपना बन गया आठ माइक्रोफेराड, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर। तो ये अपना हो गया सॉल्व। आगे देखो, देख लो सी थ्री को देख लो, यस इफेक्टिव कैपेसिटेंस इज एट, अभी C three and eight is in series. अभी सी थ्री देखो ये यहाँ पर है, यस, अभी ये सी थ्री जिसकी वैल्यू है वन और ये आठ, ये दोनों क्या है सीरीज में है, कैसे है सीरीज में है। तो इसको फाइंड आउट कर लो, one into eight divide by one plus eight, कौन सा फॉर्मूला यूज किया, one upon C equivalent is equals to one upon C three plus one upon C eight, ये जो अभी हमें एट की वैल्यू मिली है वो, यस। तो इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो आपको कितना मिल गया एट बाय नाइन माइक्रोफेरेड। तो अपना ये भी सॉल्व हो गया, अपने को क्या मिला, अभी ये भी सॉल्व करके अपने को यहाँ से मिला एक ही कैपेसिटर, और यहाँ से अपने को ये पॉइंट बी आ गया। यहाँ से चलेंगे अपन, अभी ये दोनों भी देखो क्या दिख रहा है आपको, ये दोनों भी सीरीज में दिख रहे हैं, हाँ या ना। और यहाँ से अपने पास एक कैपेसिटर है, यहाँ से अपने पास एक कैपेसिटर है, तो ये दोनों भी सॉल्व कर लो। तो यहाँ पे देखो लिख के दिया है eight microfarad is in series with series combination of C one and C two. ये जो सी वन और सी टू है ये क्या है, सीरीज है।
और ये दोनों क्या है, ये दोनों कॉम्बिनेशन कैसे है, Parallel में है। ध्यान से सुनना, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। पहले क्या करोगे, इन दोनों का वैल्यू निकाल लोगे, इन दोनों का वैल्यू निकाल लो तो यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ एक capacitor बचेगा। अभी एक capacitor ये और ये कैसा दिख रहा है आपको, Parallel में दिख रहा है, आया ना, Parallel में दिख रहा है, तो ये दोनों को Parallel में सॉल्व कर लोगे तो बचेगा क्या अपने पास, सिर्फ एक चीज बचेगी। क्या बचेगी, सिर्फ एक चीज बचेगी। तो यहाँ पर देखो बोला गया है, तो इन दोनों को जब आप लोग सॉल्व करोगे तो आपको ये इक्वेशन मिलेगा, और इन दोनों को प्लस करना पड़ेगा क्योंकि Parallel कॉम्बिनेशन है, तो इसके साथ इसको प्लस कर दिया, और इनको सॉल्व करने के बाद में आपको ये आंसर मिल जाएगा। सिंपली सॉल्व कर लोगे, इतना मैथ्स तो आता होगा, नहीं आता तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं ये भी सॉल्व करके आपको दे दूंगा, ठीक है। लेकिन होप्स आपको आता है, ठीक है। तो हमें ये आंसर मिल गया। अभी ध्यान से देखना, ये हमें मिल गया। अभी ये क्या आ गया, is in series with C and their effective capacitance is equal to one. अभी ध्यान से सुनना, ये एक capacitor है, अभी हम लोग ने ये सारा सॉल्व कर लिया और हमारे पास ये एक ऐसा आ गया, और ये पॉइंट अपना बी आ गया, ये पॉइंट अपना ए आ गया। अब इसकी वैल्यू क्या है, सी, और इसकी वैल्यू क्या है, thirty two by nine microfarad. अभी ध्यान से समझना बच्चों, ध्यान से एकदम, क्या बोला गया है, अभी ये दोनों कैसे दिख रहे हैं, सीरीज में दिख रहे हैं, लेकिन इन दोनों की वैल्यू मिला के, इन दोनों की वैल्यू मिला के हमें क्या मिलती है, वन माइक्रोफेराड। तो आप लोग क्या करोगे, पहले सीरीज में, तो सीरीज में क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लोगे, तो thirty two by nine into C divided by thirty two by nine plus C. आप लोग इस कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, आप लोग ये वाला फॉर्मूला लगाओगे, one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two. अब यहाँ पर वन अपॉन सी हमें इक्विवेलेंट दिया है, क्या दिया है, सी इक्विवेलेंट हमें दे दिया है, कितना बोला गया है, ये वन बोल दिया गया है। यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये इक्वेशन यहाँ पर मिल जाएगा। बस सिंपली इसको सॉल्व कर लो तो आपका आंसर मिल जाएगा। यस, इसको यहाँ पर भेज दो, मल्टीप्लाई वन से करोगे तो सेम मिलेगा। अभी यहाँ से नॉर्मल चीज़ बची है तो इससे इसको ये तो आप लोग कर ही लोगे, ये तो आप लोग कर ही लोगे। यहाँ पर इसको नॉर्मल सॉल्व करो, कटिंग कुटिंग करो, आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? बस मैं ये आपको आइडिया दे रहा था कि आपको सॉल्व कैसे करना है। I hope आपको चमका होगा। यस, तो आज के लेक्चर में हम लोग ने क्या क्या किया, आज के लेक्चर में हम लोग ने कैपेसिटर्स कनेक्टेड इन सीरीज किए, तो इसका फॉर्मूला क्या मिला हमें, one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. और जब अपन ने capacitor को Parallel में कनेक्ट किया तो हमें क्या मिला, हमें मिला वन अपॉन वन अपॉन मिला क्या, नहीं सर, क्या मिला, C equivalent is equals to C one plus C two plus C three and so on. Clear है? और कौन सा फॉर्मूला आपको याद रखना है, Q बराबर सी वी। I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी, आपके कम टाइम में ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अगर, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, और कुछ भी कमी लगी हो तो कमेंट करके मुझे बता देना, मैं उसको इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा। अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को जरूर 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 शेयर करना, और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में डालो, सब कुछ डालो, क्योंकि आपके लिए बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आने वाला है, तो उसके लिए रेडी रहना सब लोग। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, GyanLab के साथ बने रहो। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आने वाली है 2021 एंड 2022 के बच्चों के लिए। तो तब तक के लिए GyanLab के साथ बने रहो, चैनल के साथ जुड़े रहो, Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लेना ताकि आप लोग को सारे लिंक, सारे टाइम टेबल, सारे नोट्स मिल जाए। ओके, चलो मिलते हैं next time. Bye everyone, take care.